तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। और आज दो महत्वपूर्ण खबर है। पहली खबर है कि जो व्याख्याता के लिए काउंसलिंग शुरू होने वाली थी, जिसके बारे में डीपीआर छत्तीसगढ़ जो ट्विटर हैंडल है वहां से ट्वीट किया गया था ये मैसेज, वो अब शुरू हो चुकी है। कैसे उसको करेंगे पूरा डिटेल्स अभी हम वीडियो में देखेंगे। दूसरी खबर ये है कि जो आ, कल का जो कैबिनेट बैठक हुआ था उसमें सरगुजा और बस्तर संभाग में जो पद हैं शिक्षक भर्ती के, अर्थात शिक्षक वर्ग दो कहना चाहिए मिडिल स्कूल, उसके लिए जो विषय बाध्यता है उसको शिथिल कर दिया गया है। अब इसका प्रभाव जो है अभी जो नियुक्ति निकली हुई है उसमें कितना पड़ेगा ये तो देखने वाली बात है, लेकिन इससे सीधा संबंध ये है कि हो सकता है वे पद भी अभी जो शिक्षक भर्ती निकले हुए हैं उसमें पदों की संख्या वृद्धि मत हो जाए। इसका न्यूज भी चल रहा है कई जगह, संभावना जताई जा रही है कि वो ये पद भी इसमें शामिल कर लिए जाएं। तो अगर आप शिक्षक भर्ती में दिलाए हुए हैं तो आपके लिए बहुत अच्छी खबर है और उम्मीद है कि ये होना चाहिए। क्या है कि मिडिल स्कूल में प्रमोशन भी अभी-अभी हुआ है, उसके बाद होना भी है आगे, तो इसलिए इसकी संभावना बन रही है कि हो न हो मिडिल स्कूल जो टीचर्स के पद हैं वो बढ़ जाएं। तो चलिए अभी हम देखते हैं हाई स्कूल में जो व्याख्याता नियुक्ति होना है उसका काउंसलिंग कैसे होगा, किस वेबसाइट में होगा और उसकी प्रक्रिया क्या होगी। तो चलिए आ जाइए मेरे कंप्यूटर स्क्रीन पर। तो ये देख लीजिए, प्रति संचालक लोक शिक्षण संचालनालय, इंद्रावती भवन, नया रायपुर, अटल नगर, सीधी भर्ती 2023 के ऑनलाइन काउंसलिंग प्रक्रिया का प्रशासकीय अनुमोदन विषयक। तो ये देख लीजिए, भर, सीधी भर्ती 2023 की ऑनलाइन काउंसलिंग प्रक्रिया के संबंध में मार्गदर्शिका के संलग्न प्रारूप पर प्रशासकीय स्वीकृति प्रदान की जाती है। तो चलिए देखें, ये आज के न्यूज़पेपर में आ भी जाना चाहिए, आपको मिल जाएगा। और सीधी भर्ती काउंसलिंग की प्रक्रिया क्या होगी, तो सबसे पहले देखिए ऑनलाइन काउंसलिंग प्रारंभ होने की सूचना, ये जो edu portal dot C G dot N I C dot in है स्कूल शिक्षा विभाग की वेबसाइट, और ये वेबसाइट कहाँ है चलिए मैं बता देता हूँ। देख सकते हैं ये है डिपार्टमेंट ऑफ स्कूल एजुकेशन, इसमें दी जाएगी। इसके साथ ही ऑनलाइन काउंसलिंग के लिए के लिए व्यापम की मेरिट अनुसार सूची स्कूल शिक्षा विभाग की वेबसाइट पर जारी की जाएगी। ठीक है, अभी जारी नहीं हुई लेकिन हो सकता है आज शाम तक ये जारी हो जाए। चिप्स द्वारा यथासंभव उसके मोबाइल नंबर एसएमएस के माध्यम से सूचना भी दी जाएगी। आपने जो मोबाइल नंबर दिया है व्यापम में रजिस्ट्रेशन करते समय, वो भी उसमें भी सूचना आने वाली है। ऑनलाइन काउंसलिंग में भाग लेने की प्रक्रिया निम्नानुसार होगी। ऑनलाइन काउंसलिंग के पूर्व सभी अभ्यर्थियों को व्यापम पर अपना आधार जो है वेरिफिकेशन कराना होगा, अर्थात आधार को अपने जो अकाउंट से ना वो लिंक कराना होगा। ठीक है, ये कैसे कराते हैं इसकी वीडियो आ, मेरे चैनल में डली हुई है, आप ये वीडियो देख सकते हैं।
अभ्यर्थी व्यापम पोर्टल पर बनाए गए अपने आईडी पासवर्ड से लोक शिक्षण संचालनालय के ऑनलाइन काउंसलिंग पोर्टल पर लॉगिन कर सकेंगे। आपने जो व्यापम में आईडी पासवर्ड बनाए हैं उसी से आप जो है ये edu portal dot N I C dot in है, यहाँ पर जो है लॉगिन कर सकेंगे काउंसलिंग पोर्टल पर। लॉगिन करने पर स्क्रीन पर डैशबोर्ड दिखेगा जिसमें अभ्यर्थी द्वारा दिए गए भर्ती परीक्षाओं ये तीनों ही की जानकारी दी जाएगी। सर्वप्रथम व्याख्याता पद की ऑनलाइन काउंसलिंग प्रारंभ की जाएगी। केवल प्रारंभिक रूप से चयनित अभ्यर्थी ही ऑनलाइन काउंसलिंग में भाग ले सकेंगे। शुरू के जितने लोग कैंडिडेट जो है शॉर्ट लिस्टेड होंगे वही लोग पहले काउंसलिंग में जो है भाग ले पाएंगे। अभ्यर्थी द्वारा पोर्टल पर साइन इन करके दस्तावेज सत्यापन का round preference filling window preference status action प्रदर्शित होगा। राउंड का आशय दस्तावेज सत्यापन का चरण, प्रेफरेंस फिलिंग विंडो में ऑनलाइन काउंसलिंग खुले रहने की अवधि, प्रेफरेंस स्टेटस में अभ्यर्थी द्वारा अब तक चयन किए गए शालाओं की सूची होगी तथा एक्शन में जाकर अभ्यर्थी अपने पसंद की शालाओं का चयन कर सकते हैं। आगे बढ़ेंगे, इसको स्पष्ट होगा। एक्शन में फिल प्रेफरेंस इंटर करने पर अभ्यर्थी के स्क्रीन पर दूसरा विंडो खुलेगा जिसमें अभ्यर्थी का photo, profile ID, registration number, नाम, प्राप्तांक आदि की जानकारी प्रदर्शित होगी। इसके नीचे दिए गए दो बॉक्स में से प्रथम बॉक्स में सेलेक्ट योर प्रायोरिटी के अंतर्गत जिला एवं ब्लॉक का नाम तथा पदांकन हेतु उपलब्ध विद्यालयों की विद्यालयों की सूची उपलब्ध होगी। इस सूची से अभ्यर्थी अपने पसंद की शालाओं को चयन करेंगे जो द्वितीय बॉक्स में योर सिलेक्टेड प्रायोरिटी के अंतर्गत प्रदर्शित होगा। कहने का मतलब ये है आपको अपने पसंद के जो स्कूल हैं उसको सेलेक्ट करना होगा। जैसे दस ठो स्कूल हैं और उसमें से आपको जिसको पहले सेलेक्ट हो उसको पहले नंबर में देना है, फिर दूसरे, तीसरे, चौथे, पांचवें, इस तरह से आप जितने भी स्कूल हैं चालीस पचास सबको सेलेक्ट कर लीजिए, लेकिन उसमें प्रायोरिटी के आधार पर आपको मिलेगा। पहला स्कूल भी मिल सकता है, दूसरा भी मिल सकता है, तीसरा मिल सकता है, इस तरीका से। आगे बढ़ते हैं। अभ्यर्थी योर सिलेक्टेड प्रायोरिटी में सूचीबद्ध शालाओं की सूची में शालाओं का क्रम अपनी पसंद अनुसार ऊपर नीचे कर सकते हैं। अभ्यर्थी से अपेक्षित है वह सेलेक्टेड योर प्रायोरिटी में दी गई शालाओं की सूची से अधिकतम या समस्त शालाओं को चयनित करें। यदि अभ्यर्थी द्वारा कुछ विद्यालयों का चयन नहीं किया जाता है तो अभ्यर्थी द्वारा चयनित विद्यालयों के अगले क्रम पर चयन से शेष रह गई स्कूलों को सॉफ्टवेयर द्वारा स्वतः क्रम आवंटित कर दिया जाएगा। ठीक है, अगर आप किसी स्कूल को नहीं चयन करेंगे, मान लीजिए आपने 20 स्कूल चयन किया, 21 22 कुछ नहीं चयन किया, तो जो सॉफ्टवेयर ऑलरेडी 21 22 23 नंबर पे स्कूल जो है डाल देगा। अगले विंडो पर अभ्यर्थी का विवरण सहित उसके द्वारा चयनित शालाओं की सूची प्रदर्शित होगी जिसमें प्रायोरिटी अपडेट ऑन अंकित होगा। अभ्यर्थी अपने चयनित शालाओं की सूची का प्रिंट आउट भी ले सकते हैं। काउंसलिंग के अंतिम दिवस के पूर्व अभ्यर्थी अपने चयनित विकल्पों में बदलाव कर सकते हैं। अंतिम दिवस पर पोर्टल स्वतः लॉक हो जाएगा। यदि कोई अभ्यर्थी स्कूल शिक्षा विभाग के पोर्टल पर लॉगिन नहीं करता है तथा अपने चयन हेतु शालाओं को प्राथमिकता क्रम प्रदान नहीं करता है तो सॉफ्टवेयर ऑलरेडी उसको रेंडमली जो है स्कूल आवंटित कर दिया जाएगा। ठीक है, काउंसलिंग के प्रथम चरण पूर्ण होने पर अभ्यर्थी के लॉगिन पर विद्यालय का आवंटन जो है प्रदर्शित होगा। आपने जो विद्यालय विद्यालय चयन किया था, आपको वो विद्यालय मिल भी सकता है और नहीं भी मिल सकता है, तो वो यहाँ पर शो होगा। जैसे कि आपने पहला विद्यालय चयन किया, वो नहीं मिला तो दूसरा आपको मिल गया, तो वो यहाँ पर डिस्प्ले होगा। अभ्यर्थियों को इस आवंटन को स्वीकार करना होगा तथा अन्यथा वे चयन की प्रक्रिया से बाहर हो जाएंगे। आवंटन स्वीकार करने पर दस्तावेज सत्यापन हेतु तो आमंत्रण प्रदर्शित होगा, जिसका प्रिंट आउट सभी ले सकेंगे। इस पत्र में दस्तावेज सत्यापन हेतु तो अंतिम तिथि तथा स्थल जहां उपस्थित होना है उसका विवरण दर्ज होगा। कहने का तात्पर्य पहले काउंसलिंग होगा और उसके बाद जो है दस्तावेज सत्यापन आपको कराने जाना है। व्याख्याता पद के लिए नियुक्तिकर्ता प्राधिकारी संचालय संचालक लोक शिक्षण संचालनालय, शिक्षक पद के लिए नियुक्तिकर्ता प्राधिकारी होंगे संबंधित संभागीय आयुक्त जेडी होंगे, एवं सहायक शिक्षक पद के लिए नियुक्तिकर्ता प्राधिकारी होंगे संबंधित जिला शिक्षा अधिकारी डीओ कहना चाहिए। अभ्यर्थी निर्धारित समय अवधि में नियुक्तिकर्ता प्राधिकारी कार्यालय में उपस्थित होकर दस्तावेज सत्यापन करेंगे। पात्र अपात्र की जानकारी सत्यापनकर्ता अधिकारी द्वारा भरी जाएगी एवं अपलोड किया जाएगा, जिसे अभ्यर्थी लॉगिन पर देख सकेंगे। जो अभ्यर्थी अपात्र होंगे उनका अपात्रता संबंधी पत्र सत्यापन अधिकारी के हस्ताक्षर सहित प्रिंट होगा, जिसमें अपात्र होने का कारण जो है वो दर्शाया जाएगा। अब देखिए जो अपात्र होंगे उनके लिए क्या ऑप्शन है। देखिए, अपात्र अभ्यर्थी चाहें तो अपात्र होने के सात दिवस के भीतर अपना दावा आपत्ति संचालक लोक शिक्षण को प्रस्तुत कर सकेंगे। जो अभ्यर्थी पात्र होंगे उन्हें पत्र दिया जाएगा जिसमें उल्लेखित होगा कि आपका दस्तावेज सत्यापन कर लिया गया है। इसके पश्चात पुलिस वेरिफिकेशन अन्य अगली प्रक्रिया की जाएगी। ठीक है, कहने का मतलब यदि दस्तावेज सत्यापन हो चुका है तो मेडिकल है, पुलिस वेरिफिकेशन है, ये सब चीज़ करने के बाद आपको जाके संबंधित शाला में ज्वाइनिंग लेना है। और जो लोग दस्तावेज सत्यापन में अपात्र कर दिए जाते हैं या किसी भी तरीके से दस्तावेज सत्यापन में पहुंचते हैं नहीं हैं, तो वे पद क्या हो जाएंगे, रिक्त हो जाएंगे और वे दूसरे काउंसलिंग में क्या कर लिए जाएंगे, समाहित कर लिए जाएंगे। तो इस प्रकार से ये काउंसलिंग कितनी प्रक्रिया में होगा, मान के चलिए जब तक कि जो आखिरी पद है वो भर न जाए। मेरे ख्याल से ऐसा लगता है कि व्याख्याता में उतना ज़्यादा दूर नहीं जाना चाहिए, तीसरा या चौथा काउंसलिंग में ये कंप्लीट होना चाहिए। अभ्यर्थी का स्व घोषणा पत्र, दस्तावेज सत्यापन का आमंत्रण पत्र देख सकते हैं, तो इसके बारे में उतना डिटेल नहीं है। तो ये है दोस्तों, तो इस तरह से ये जो है शिक्षक के लिए भी लागू होगा, सहायक शिक्षक के लिए भी लागू होगा और व्याख्याता के लिए भी लागू होगा। व्याख्याता के लिए ये आज हो सकता है शाम तक शुरू हो जाए। तो अगर आपने व्याख्याता में फॉर्म सबमिट किया है तो अगर आपको किसी प्रकार से भी कंफ्यूजन है तो नीचे आप कमेंट कर सकते हैं। तो थैंक यू दोस्तों वीडियो लास्ट तक देखने के लिए, और बने रहिए मेरे चैनल में। शिक्षक भर्ती का अपडेट जो है आने वाला है, मेरे को ऐसा लगता है कि इसमें पदों की संख्या जो है बढ़ने वाला है, क्योंकि जो विज्ञापन निकलता है उसमें भी ये चीज़ लिखा रहता है कि पदों की संख्या परिवर्तनीय है। और मुख्यमंत्री जी ने कहना चाहिए जो ट्वीट है या कैबिनेट बैठक है उसमें ये भी निर्णय हो रहा है कि जो शिथिल कर दिया गया है किसको, विषय बाध्यता को, और अभी जो विज्ञापन निकली है उसी में विषय बाध्यता नहीं है और इसीलिए इस चीज़ का जो है कट ऑफ निकालना बहुत मुश्किल हो रहा है, क्योंकि और याचिका भी इसी चीज़ पर लगी हुई है। शिक्षक परीक्षा पर ही याचिका का सबसे ज़्यादा प्रभाव पड़ेगा क्योंकि वहीं पर विषय बंधन नहीं है और मतलब ये कॉम्प्लिकेटेड इशू है। जब तक व्यापम इसको क्लियर नहीं करेगा या लोक शिक्षण संचालनालय है ये क्लियर नहीं करेगा कि अभी जो भर्ती हो रही है वो विषयवार होगी कि या जनरल होगी, तब तक कहना चाहिए उसका कट ऑफ बताना मुश्किल होगा। लेकिन इसका दूसरा फायदा यह है कि कहना चाहिए ये पदों की संख्या बढ़ सकती है। तो ठीक है दोस्तों, बने रहिए मेरे चैनल में और आपको अपडेट मिलेंगे। Thank you.